हेलो फ्रेंड्स, मैं punam machhi मेरे youtube channel magic kitchen में आपका स्वागत करती हूँ। तो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे पापलेट करी की रेसिपी जो आपको बहुत ही अच्छी लगेगी। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
होटल जैसी पापलेट करी को बनाने के लिए वीडियो को अंत तक देखिएगा दोस्तों। तो चलिए वीडियो हम शुरू करते हैं। पापलेट करी बनाने के लिए यहाँ पर हमें चाहिए होगा एक चम्मच नमक, आधा चम्मच haldi, एक चम्मच garam masala, एक चम्मच हमने यहाँ पर लिया है lal mirch का पाउडर और एक चम्मच chikan masala. सब्जी के लिए हमने यहाँ पर लिए है टमाटर की पेस्ट और Marinet karane ke liye हमने लिए है दो चम्मच adarak lehsun hari mirch का पेस्ट और एक कटोरी ले ली है दही। और हमने जो पापलेट फ्राई की रेसिपी बनाई थी, ऐसा ही मसाला हमने यहाँ पर सब्जी के लिए भी ले लिया है। उसमें हमने डाला था आधा चम्मच नमक, haldi, garam masala, lal mirch का पाउडर, थोड़ा सा chikan masala और adarak lehsun की पेस्ट। इन सारी चीज़ों को हमने अच्छी तरह से मिक्स कर ली थी। इसकी लिंक आपको आई बटन पे मिल जाएगी, वहाँ से आप पापलेट फ्राई की रेसिपी को देख सकते हो। तो दोस्तों चलते हैं हम नेक्स्ट प्रोसेस में। अब हम इन सारी चीज़ों को साइड में रख देंगे। अब हमने लिया है यहाँ पर आधा किलो पापलेट की फ़िश, जिसे हमने अच्छी तरह से धो ली है और अच्छे से काट ली है। अब हम इसमें डालेंगे नमक, haldi, garam masala, lal mirch powder, chikan masala, जिससे कि टेस्ट हमारा बहुत ही बढ़िया आए, दो चम्मच adarak lehsun और hari mirch का पेस्ट और हमारा दही। और अब हम इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो दोस्तों मसाला जो है वो हम अच्छी तरह से पापलेट में लगा लेंगे और अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लेंगे और आधे घंटे के लिए हम इसे फ्रिज में रख देंगे Marinet karane ke liye. तो चलिए मिलते हैं हम आधे घंटे के बाद। आधा घंटे के बाद हम गैस की फ्लेम को ऑन करेंगे और उसमें एक कढ़ाई को रख देंगे। उसमें थोड़ा सा हम डालेंगे ऑयल और इसे अच्छी तरह से गर्म होने देंगे।
इसमें हम डालेंगे दो तेज पत्ता, एक दालचीनी का टुकड़ा और एक लवंग। अब हम उसमें डाल देंगे हमारी टमाटर की पेस्ट। इसे भी हम अच्छी तरह से पका लेंगे। गैस की फ्लेम को हम लो टू मीडियम फ्लेम पे रखेंगे और टमाटर को अच्छी तरह से पका लेंगे। टमाटर जो है वो हमारा पक गया है। अब हम उसमें डालेंगे हमारा मिक्स किया हुआ मसाला। इसे भी हम अच्छी तरह से इसमें मिला लेंगे और थोड़ी देर के लिए हम ढककर मसाले को अच्छी तरह से पका लेंगे। तो दोस्तों, मसाला जो है वो हमारा पक गया है और हमारा तेल भी ऊपर अच्छी तरह से आ गया है। अब हम उसमें डालेंगे हमारे Marinet किए हुए पापलेट। गैस की फ्लेम को हम लो टू मीडियम में ही रखेंगे। बर्तन में जो हमारा थोड़ा सा मसाला बचा हुआ था उसमें हमने थोड़ा सा पानी डाला है और उसे भी हम उसमें डाल देंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए दोस्तों, हमने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है और अब हम उसे 10 से 12 मिनट के लिए ढककर पकाएंगे। 10 से 12 मिनट हमारी हो गई है और हमारे फ़िश जो है वो रेडी हो गई है और गैस की फ्लेम को हम ऑफ़ कर लेंगे। आप देख सकते हैं फ़िश जो हमारी पक कर रेडी हो गई है अच्छी तरह से। ये देखिए, बिल्कुल अच्छी तरह से हमारी फ़िश जो है पक गई है। अब हम उसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो लग रही है ना बिल्कुल होटल की जैसी पापलेट करी की रेसिपी। आप कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं और मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो आप अपने घर पर ज़रूर से ट्राई कीजिए और अपनी फैमिली को खिलाइए। और चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करना।
तो दोस्तों, कैसी लगी मेरी रेसिपी? अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, subcribe kijaye और baju me diye gaye बेल आइकन को दबाएं, जिससे कि मेरी नई रेसिपी आप सबसे पहले देख सकें। तो दोस्तों, मिलते हैं नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।